नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, अभी एक रिपोर्ट पेश की गई है, उस रिपोर्ट का नाम है global report on food crisis. Food crisis मतलब खाद्य का संकट, खाने का संकट। तो इससे ये पता चलता है कि दुनिया भर में अभी हालात कैसे हैं भुखमरी के, कितने लोगों के पास खाना नहीं पहुंच रहा है, कितने लोग जो हैं वो अपने एक टाइम के लिए खाने के लिए तरस रहे हैं। तो इन तमाम बातों को इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है और बहुत अच्छे से हम इसको कवर करने वाले हैं। भारत के हालात कैसे हैं इसके बारे में हम जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए आप लोगों को बता देता हूँ, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अभी क्या हुआ है, global network against food crisis, ये एक संस्था है GNAFC, और इसके द्वारा एक रिपोर्ट निकाली गई है। उस रिपोर्ट का नाम है global report on food crisis 2022। अब इस रिपोर्ट को जब इन्होंने पेश किया, वैसे ये GNAFC की प्रमुख रिपोर्ट है, प्रमुख पब्लिकेशन होता है ना कि किसी की प्रमुख पब्लिकेशन उसका मेन फोकस किसके ऊपर रहता है, तो GNAFC के अब जो प्रमुख मेन इंपॉर्टेंट फ्लैगशिप पब्लिकेशन जो है वो ये है global report on food crisis. इसके ऊपर ये बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं और इसमें इस रिपोर्ट को बनाने में इनकी हेल्प की है FSIN के द्वारा, यानी फूड सिक्योरिटी इंफॉर्मेशन नेटवर्क के द्वारा। अब इन दोनों संस्थाओं के बारे में हम जानेंगे कि GNAFC क्या है और FSIN क्या है। देखिए पहले बात कर लेते हैं FSIN के बारे में। FSIN का मतलब फूड सिक्योरिटी इंफॉर्मेशन नेटवर्क। अब फूड सिक्योरिटी इंफॉर्मेशन नेटवर्क जो है वो एक इनिशिएटिव इनिशिएटिव है ग्लोबली, मतलब कि पूरे वर्ल्ड में चलाया जाता है ये, और इसको स्पॉन्सर किया जाता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, यानी FAO के द्वारा, और WFP यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के द्वारा, और international food policy research institute यानी IFPRI के द्वारा इसको स्पॉन्सर किया जाता है FSIN को। अब इसका काम क्या होता है, पूरे वर्ल्ड में इसका काम होता है कि कहाँ पर फूड इनसिक्योरिटी या फिर वहाँ पर न्यूट्रिशन लेवल कैसा है, इन तमाम बातों को एक बढ़िया, एक रिलायबल, एक एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड करवाना होता है। इसको ध्यान समझना, ये डेटा प्रोवाइड करवाती है कि किसी देश में फूड इनसिक्योरिटी, न्यूट्रिशन लेवल कैसा है, स्ट्रेंथन फूड यानी कि वहाँ पर जो भोजन है वो कितनी उपलब्ध में है। तो इन तमाम बातों का एक एक्यूरेट डेटा ये प्रोवाइड करते हैं, एनालिसिस करते हैं, ताकि क्या होता है कि इससे डेटा में डिसीजन मेकिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है, उसी देश को भी मिलती है क्योंकि इन्होंने डेटा प्रोवाइड करा दिया कि यहाँ पर इतने ज़्यादा लोग जो हैं वो भूख के मारे तड़प रहे हैं, तो उन जो जिस देश के बारे में इन्होंने बताया तो उस देश को इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। और जितने भी ग्लोबली जो इंस्टीट्यूट्स हैं या फिर एजेंसीज हैं वो भी वहाँ हेल्प करने जा सकती हैं। अब बात करते हैं what is GNAFC। G N F यानी कि global network against food crisis, ये क्या है? देखिए इसकी स्थापना हुई थी 2016 में। किसने की थी? एक तो ये एफ ए ओ है, एफ ए ओ की, और एक डब्ल्यू एफ पी, इसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। इसका काम क्या है? इसका काम है कि भूख को खत्म करना, भूख को खत्म करना पूरे ग्लोबल में से। ये साथ ही साथ ये सपोर्ट करता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एसडीजी जिसको कहा जाता है, इसको ये सपोर्ट करता है। और लोगों को पहले से ही तैयार करना, प्रिपेयर करना ये फूड इन जो फूड क्राइसिस है इसके लिए, और यहाँ पर लोगों को बताना कि आप इस फूड इनसिक्योरिटी या फूड क्राइसिस से कैसे बच सकते हैं, तो ये एडवाइस देने का भी ये काम करते हैं। अब इसके बाद जो है इस रिपोर्ट में क्या-क्या बात बोली गई है इसके ऊपर आ जाते हैं। काफी सीरियस चीजें हैं इसके अंदर। जैसे इस रिपोर्ट में, ये जो रिपोर्ट है वो 2020 में भी आई थी, अभी ये 2021 की रिपोर्ट है, वैसे 2022 में इसको निकाला गया है। तो यहाँ पर 2020 की तुलना में 2021 में जो फूड इनसिक्योरिटी बढ़ी है, जिसके कारण लोगों को काफी ज्यादा संकट फील के, मतलब कि जिनको संकट हुआ है, उनको खाना नहीं मिल पाया है। एक यहाँ पर एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी का शब्द आएगा, इसका मतलब होता है कि अपनी लिवलीहुड के लिए, मतलब अपने जीवन यापन के लिए भी खाना नहीं मिल पाना, एक ऐसी स्थिति होना। देखिए किसी इंसान को अगर दो टाइम का खाना मिल पा रहा है तो ऑब्वियसली वो तो भूखा नहीं रहेगा ना, तो वो फूड इनसिक्योरिटी में क्यों जाएगा, वहां तो उसके पास खाना। इंसान फूड इनसिक्योरिटी में वो जब चला जाता है, या कोई देश फूड इनसिक्योरिटी में तब चला जाता है कि वहां के नागरिकों के लिए उनके खाना ही नहीं है उनके जीवन यापन के लिए, मतलब वो अपनी लिवलीहुड, अपने आप को जीवित रख पाए उसके लिए जितना एक पर्याप्त मात्रा में खाना होता है वही उन तक नहीं पहुंच पा रहा है, और उसके लिए बहुत ज्यादा मशक्कत करनी पड़ रही है, बहुत ज्यादा हेल्प की जरूरत है वहां पर। और काफी सारे प्रोग्राम वहां चलाए जाते हैं, ग्लोबली चलाए जाते हैं, वहां तक खाना पहुंचाया जाता है। तो यहाँ पर ऐसी स्थिति हो जाना एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी, तो 2020 की तुलना में बात करते हैं 2021 में, तो लोग इस फूड इनसिक्योरिटी को झेलने वाले, एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी को झेलने वाले 40 मिलियन से अधिक संख्या बढ़ गई है। यानी यहां पर जितनी संख्या हुआ करती थी 2020 में, 2021 में आते आते 4 करोड़ लोग और आ गए हैं, और ऐड हो गए हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए इसमें यूथोपिया, दक्षिण मेडागास्कर, दक्षिण सूडान, यमन, यहाँ पर तो लगभग 5 लाख से भी अधिक जो लोग हैं वो इस एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी से पीड़ित हैं, इनके पास खाना नहीं है यहाँ पर। अब इसके अलावा बात करें, देखिए 53 देशों के अंदर 193, लगभग लगभग 19 करोड़ से भी ज्यादा जो लोग थे 2021 में बात कर रहे हैं, 2021 में इन्होंने बद से बदतर स्थिति झेली है इस एक्यूट फूड क्राइसिस की, इसको अनुभव किया है। यानी 19 करोड़ लोग हो गए हैं और 4 करोड़ इसके अंदर बढ़ के आए हैं 2020 से। 2020 में जितनी थी अब इसके अंदर 4 करोड़ मतलब इसमें बढ़कर आए हैं, यानी अब माइनस कर देते हैं तो 15 करोड़ लगभग जो थे वो 2020 में थे और अब बढ़कर लगभग 13-14 करोड़ के आसपास थे यहाँ पर, और अब बढ़कर यहाँ पर 19 करोड़ हो गए हैं। तो यहाँ पर देखिए कितनी ज्यादा बढ़ रही है। लोग प्रोग्राम मतलब कि देशों के अंदर काफी सारे इनिशिएटिव चलाए जाते हैं ताकि लोग भूखे ना रहें, लेकिन काफी सारी प्रॉब्लम्स हैं, उनको भी हम जानेंगे कि फूड इनसिक्योरिटी बढ़ क्यों रही है। अब बात करते हैं इसके कारण क्या है। सबसे पहला रीजन आ रहा है यहाँ पर कंफ्लिक्ट, संघर्ष। देखिए जहां पर वॉर है ऑब्वियसली वहां पर सत्ता परिवर्तन के लिए काफी सारे लोग जो हैं वो लगे हुए होते हैं, तो वहां पर संघर्ष चलता है, या फिर और भी रीजन होते हैं जहां पर कंफ्लिक्ट चल रहा होता है। तो वहां पर बात करते हैं कि 24 देश ऐसे हैं जहां पर इस कंफ्लिक्ट के कारण 139 मिलियन, लगभग लगभग 14 करोड़ जो लोग हैं यहां पर सिर्फ और सिर्फ कंफ्लिक्ट के कारण 14 करोड़ लोग जो हैं वो इस एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी के रहने के कारण मजबूर हुए हैं, इनके पास खाना नहीं पहुंच पाया है। 2020 में बात करें तो 23 देश होते थे जहां पर 99 मिलियन जो थे वो लोग, इन्होंने इस इनसिक्योरिटी, फूड इनसिक्योरिटी को झेला था और इस स्थिति में रहने के लिए मजबूर हुए थे। अब देखिए जो फूड है, जो खाना है, हम बहुत ज्यादा एक अन्न को मानते हैं, अन्न की पूजा करते हैं। तो जैसा हमारे देश में हमें सिखाया जाता है कि अन्न का कभी अपमान मत करो, तो ये सब चीजें जो हैं हम बहुत सारे अब डेली लाइफ में देख भी रहे हैं, बच्चे हैं उनको हमें सिखाना चाहिए कि देखिए कभी भी अन्न का अपमान मत करिए। आप खाना खा रहे हैं तो उतना ही खाना लीजिए कि जितना आप खा सकें, खाने को वेस्ट मत करिए, खाने को जूठा मत छोड़िए। तो ये सब चीजें बच्चों को सिखाई जानी चाहिए, क्योंकि आप देखिए कितने सारे जो लोग हैं उन तक खाना नहीं पहुंच पा रहे। ये तो हमारी खुशनसीबी है, देश ऐसा है हमारे पास कि बहुत ज्यादा एक खाद्य सुरक्षा के अंदर हम बहुत आगे हैं, बहुत सारे देशों से हम बहुत आगे हैं, अभी आपको पता चलेगा। लेकिन बावजूद इसके हमारे देश में भी फूड इनसिक्योरिटी कहीं-कहीं मौजूद है और काफी सारे जो लोग हैं उन तक खाना नहीं पहुंच पा रहा है। खैर गवर्नमेंट काफी सारे इनिशिएटिव चला भी रही है वहां तक खाना पहुंचाने के लिए। इसके अलावा आता है एक चरम मौसम यानी वेदर एक्सट्रीम। इसके कारण क्या है, 8 देशों के अंदर 23 मिलियन, लगभग लगभग 2 करोड़ जो लोग हैं जहां पर फूड जो वेदर एक्सट्रीम है, जहां पर मौसम सही नहीं रह पा रहा है, जहां पर बारिश होनी चाहिए थी बारिश नहीं हो पाई, उसके कारण क्या है कि वहां पर खाद्य सुरक्षा बढ़ गई है, खाना नहीं पहुंच पाया लोगों के कारण। तो ये जो है ऐसे 8 देश हैं जिनके लगभग 2 करोड़ जो लोग हैं ऐसी स्थिति का सामना कर रहे हैं। 2020 की बात करूं तो अब 2020 में यानी मौसम सही रहा था, 15 देश जो थे उसके अंदर आते थे और वहां पर 15.7 मिलियन जो लोग थे यहाँ पर इन एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी का उन्हें सामना करना पड़ रहा था। तो वेदर एक्सट्रीम के कारण जनसंख्या बढ़ी है, कंफ्लिक्ट के कारण जनसंख्या बढ़ी है, एक आर्थिक संकट के कारण। आर्थिक संकट के कारण आप सबसे बड़ा एग्जाम्पल देख सकते हो श्रीलंका का, जहां पर खाना बहुत ज्यादा महंगा हो गया है, तो वहां पर काफी सारे जो लोग हैं वो भारत की तरफ आना स्टार्ट हुए क्योंकि उनके लिए उन्हीं के देश में रहना मुश्किल हो गया। तो ये आर्थिक संकट हो गया है वहां पर, इकोनॉमिक शॉक्स पहुंचे वहां पे। तो आर्थिक संकट के कारण 2021 में 21 देशों और 21 देशों में 30 मिलियन से अधिक यानी 3 करोड़ से भी अधिक लोग जो हैं वो फूड इनसिक्योरिटी का सामना कर रहे हैं। एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी, उनके पास एक टाइम का खाना तक नहीं पहुंच पा रहा है, इतना अपनी लिवलीहुड, अपने आप को जीवित रखने के लिए उनके पास खाना बहुत मुश्किल से पहुंच रहा है। तो ऐसे लोगों की संख्या यहाँ पर 30 मिलियन यानी 3 करोड़ पहुंच गई है। 2020 में बात करें तो यहाँ पर 17 देश हुआ करते थे जिसमें 40 मिलियन, यानी अब देखिए भले ही देश ज्यादा हुए लेकिन संख्या कम हो गई, पहले 40 मिलियन हुआ करते थे। क्या ये मान सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ी बहुत जनसंख्या कम हुई है, लेकिन यहाँ पर सबसे ज्यादा जो है वो जनसंख्या बढ़ी है, यानी पॉपुलेशन बढ़ी है जस्ट बिकॉज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट के कारण। कॉन्फ्लिक्ट में देखिए 99 मिलियन थे, 39 मिलियन हो गए, लगभग 40 मिलियन जो लोग हैं यहीं बढ़ गए हैं। तो इससे आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट के कारण लोगों को सामना करना पड़ता है, आर्थिक संकट हो जाता है वहां पर। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखनी होंगी। अब क्या कर सकते हैं इस चीज को, क्या सजेशन होने चाहिए कि फूड इनसिक्योरिटी को कम किया जाए। सबसे पहले है एक इंटीग्रेटेड अप्रोच बनानी होगी। इंटीग्रेटेड अप्रोच का मतलब है कि जो खाद्य संकट है, जो ग्रामीण, जो रूरल गरीबी है और ऐसे जो लोग हैं जिन तक खाना नहीं पहुंच पा रहा है, जनसंख्या बढ़ रही है, कमजोर खाद्य प्रणाली है, यानी कि एक फूड सिस्टम बहुत ज्यादा कमजोर है, इन तमाम बातों का पता लगाना होगा कि ये हो क्यों रहा है, इसके रूट कॉज तक पहुंचना होगा और इसको रोकने के लिए, इससे पहले ही तैयार रहने के लिए एक इंटीग्रेटेड अप्रोच अपनानी होगी, ताकि एक पहले से प्लान हो, इतने लोगों तक खाना पहुंचाना है या फिर वहां पे रूट कॉज, ये इन तमाम बातों को एक मतलब साथ लेके चलना होगा एक इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ। फिर बात बोली गई है, सबसे बढ़िया इंपॉर्टेंट और अच्छा पॉइंट मुझे ये लगा कि जो स्मॉल फार्मर्स है, स्मॉल होल्डर एग्रीकल्चर, मतलब कि जिनके पास कम जमीन है, उन फार्मर्स को आगे लेके आना होगा, उनको सब्सिडाइज करना होगा, उनके लिए इनिशिएटिव स्कीम चलानी होगी ताकि वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आने वाले टाइम में। जो जो एक दीर्घकाल पीरियड होगा इसके लिए समाधान मिल पाएगा, नकारात्मक प्रवृत्तियों का दीर्घकाल के लिए एक समाधान मिल पाएगा अगर छोटे छोटे जो लघु मतलब कि जो कह सकते हैं कि जिनके पास स्मॉल होल्डिंग फार्मर है उनसे क्या होगा, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी लोगों को। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी होगी और भारत में इनका बहुत बड़ा योगदान है। अब एक सुदृढ़ समन्वित दृष्टिकोण अपनाना होगा, यानी स्ट्रेंथनिंग एक कोऑर्डिनेटिंग अप्रोच, वही हो जाता है इंटीग्रेटेड अप्रोच, मतलब कि इसके अंदर हमें फिर से डेवलपमेंट करना होगा, साथ मिलकर चलना होगा, इन तमाम बातों का फिर से ध्यान रखना, ये बातें वही बोली गई हैं। भारत की बात करते हैं कि भारत में क्या है। देखिए एक रिपोर्ट आई थी, the state of food security nutrition in the world 2021।
जिसमें बोला गया था कि भारत विश्व में खाद्यान्न का सबसे बड़ा भंडार है, मतलब यहाँ पर खाने की कमी नहीं है, इतना ज्यादा खाना मौजूद है। और अभी हाल ही में एक रिपोर्ट भी निकाली गई थी एक्सट्रीम पॉवर्टी। एक्सट्रीम पॉवर्टी में भारत जो है वो बाहर निकल गया है। एक होती है पॉवर्टी, एक होती है एक्सट्रीम पॉवर्टी। एक्सट्रीम पॉवर्टी जिनके पास खाना भी नहीं पहुंच पा रहा है, तो भारत ने ऐसे ऐसे स्कीम चलाई है भारत सरकार ने, जिसके कारण क्या है कि लोगों को दो टाइम तक का खाना पहुंचा। जैसे आपने देखा था कि कोरोना काल के अंदर कैसे अनाज फ्री जो है वो दिया गया था, जिससे काफी लोगों को हेल्प मिली थी। अब यहाँ क्या हुआ है, इसके कारण क्या है, भारत एक्सट्रीम पॉवर्टी से बाहर है। लेकिन बावजूद इसके देखिए 120 मिलियन टन भारत में खन, आ, खाना मौजूद है और हम एक दो साल तक आराम से तीन लगभग तीन साल तक लग जो है भारत सरकार खाना खिला सकती है अगर हमारे यहाँ पर फूड क्राइसिस भी बढ़ता है, आराम से हमारे पास इतना स्टॉक मौजूद है। लेकिन बावजूद इसके भारत के अंदर भी कहा गया है लगभग एक चौथाई जितना विश्व के अंदर मौजूद है उसका एक चौथाई हिस्सा भारत के अंदर भी मौजूद है खाद्य मतलब कि खाद्य असुरक्षित के जो मतलब ये सामना कर रहे हैं। अनुमानों की माने तो 2020 में लगभग दो two hundred thirty two hundred thirty seven crore जो अधिक जो लोग हैं खाद्य सुरक्षा का सामना कर रहे थे। और यहाँ पर आ, 2019 के अंदर की बात करें तो ये जनसंख्या जो थी 2020 में 32 करोड़ों की 32 करोड़ लोगों की वृद्धि हुई थी। अकेले दक्षिण एशिया की बात करें तो यहाँ पर 36% यानी 36% जो लोग हैं आते हैं इस फूड इनसिक्योरिटी के अंदर। क्लियर। अब भारत सरकार ने जो पहले चला रखी हैं, जो स्कीम चला रखी हैं, इनिशिएटिव चला रखी हैं, वो भी आप लोगों को एक बार जान लेनी चाहिए क्योंकि एग्जाम में पूछ ली जाती है कि एक आती है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, एक वन नेशन वन राशन कार्ड योजना है, एक आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना है, एक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना है, एक सघन मिशन इंद्रधनुष 3.0 योजना है। तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है जो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा चलाई गई हैं यहाँ पर फूड इनसिक्योरिटी को या फिर लोगों को रोजगार या फिर लोगों की गरीबी दूर करने के लिए। क्लियर। अब उम्मीद करता हूँ कि ये सारा तमाम बातें आपको समझ में आ गई होंगी। फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो बेशक इसके लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही वीडियो के लिए बने रहें हमारे साथ ही। ज़्यादा ही पसंद आई है तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.